नमस्कार दोस्तों, good morning, good afternoon and good evening. मेरा नाम विश्वदीप है और आपका स्वागत करता हूं Unacademy computer science YouTube channel पे, जहां पे आज हम बात करने वाले हैं टू डायमेंशनल array के बारे में। ये टू डे 2d array होता क्या है, कैसे मेमोरी में स्टोर होता है, इसके स्टोरेज की स्कीम्स और कैसे एक्सेस होता है, कैसे इनिशियलाइज होता है, कैसे इसको अलग-अलग एड्रेसेस या पॉइंटर के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। बहुत सारी चीजें जो हैं इस 2d array में होती हैं और इनसे काफी सारे अच्छे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो चलिए आइए आज बेसिक्स से कवर करते हैं, एकदम जीरो से स्टार्ट करते हैं इस टू डायमेंशनल array को और देखते हैं कि ये 2d array कैसा कमाल दिखाता है हमारी लर्निंग पे। बिफोर we start मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देता हूं लोगों के लिए जो मुझे नहीं जानते हैं। मेरा नाम विश्वदीप है और मैं इस चैनल के थ्रू आप सब लोगों की हेल्प करना चाहता हूं ताकि आप लोगों का करियर बन पाए, आप लोगों को वो गाइडेंस मिल पाए जो गाइडेंस आपको चाहिए या आपको जिसकी जरूरत है, जिसकी थ्रू आप अपना करियर शेप कर सकते हैं, अपने करियर को उस मुकाम पे ले जा सकते हैं जिस मुकाम को आप डिजर्व करते हैं। बट जस्ट because awareness नहीं है, आपको पता नहीं है कि करना क्या है, उसकी वजह से आप पीछे ना रह जाएं। यही प्रॉब्लम है आपके साथ और उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके मैं आया हूं। आपको अपने करियर को बनाने में कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड क्या गाइडेंस की जरूरत है, इस चैनल के थ्रू मैं आपको देता हूं। कंटेंट की जरूरत है तो देता हूं। इसके अलावा आपको अनअकैडमी की फ्री स्पेशल क्लासेस पे भी बहुत सारी स्पेशल क्लासेस फ्रीली अवॉइड कर, अप, फ्रीली प्रोवाइड करता हूं ताकि आप सब लोगों को काफी कुछ सीखने को मिले कुछ इंटरेक्टिव सेशंस के थ्रू। तो स्पेशल क्लासेस अनअकैडमी की फ्री क्लासेस है, अगर आप लोगों ने एक्सेस नहीं किया है तो करिएगा जरूर। वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लिंक मिल जाएगी। इसके अलावा एक स्पेशल क्लास आज हम लेने वाले हैं जस्ट इस सेशन के बाद ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर सुबह। इस सेशन का लिंक यहां से क्यूआर कोड स्कैन करके आपको मिल जाएगा। हम उसमें प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। बहुत सारे सेशंस मैं ऑलरेडी ले चुका हूं, दो सेशन ऑलरेडी हो चुके हैं, एक्चुअली तीन हो चुके हैं, ये चौथा सेशन होगा और इसमें हम और भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे और बहुत अच्छे से करेंगे। तो अगर आप लोग और क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हैं c programming के, जो मैं बढ़ा रहा हूं यहां पे बेसिक्स उसके साथ में, तो ये सेशन जरूर अटेंड करें। फ्री है, कोई पैसा आपको इसका देना नहीं है और आपको मजा आएगा डेफिनेटली, इससे काफी कुछ सीखने को भी मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको GATE में बहुत अच्छी रैंक आए तो पढ़ने के अलावा, कोर्सेज सीखने के अलावा आपको बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो मैनेज करनी पड़ेंगी और वो सारी चीजें क्या हैं। पहला, आपको अवेयरनेस होनी चाहिए सारी चीजों का कि आपको क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है। दूसरा, सारा कंटेंट आपके हाथ में होना चाहिए, वो भी अच्छा वाला, कि आपको एक बार में जो भी कुछ समझ में आया या जो भी कुछ पढ़ा है वो समझ में आए, इस लेवल का समझ में आए कि आपसे क्वेश्चन बने। तीसरा, आपको अच्छे प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपके हाथ में होने चाहिए कि आप जब भी कभी कोई कंटेंट को सीखें उससे क्वेश्चन कैसे बनाने हैं उसकी प्रैक्टिस हो पाए, क्योंकि अल्टीमेटली GATE एग्जाम में तो क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे और वही क्वेश्चन जो हैं उन्हीं से आपको मार्क्स आएंगे और रैंक आएगी। अब स्टूडेंट जो सबसे पहला पड़ाव पार करता है वो यही होता है कि वो सीख लेता है कंटेंट, पर सीखने के अलावा सबसे मेजर पार्ट है जो आपका नॉलेज है उसको ट्रांसफॉर्म करना क्वेश्चन सॉल्विंग एबिलिटी में, जो कि हर किसी स्टूडेंट को मिलता नहीं है, हर किसी स्टूडेंट से डेवलप भी नहीं होता है ऑटोमेटिकली, और वहीं पे जाके जो डिजर्व करता है स्टूडेंट ये रैंक वो यहाँ पे आ जाती है, क्योंकि ये गैप रह जाती है। क्यों? क्योंकि जो नॉलेज है उसको यूज करके क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना सीख पाया स्टूडेंट। कैसे सीख पाएंगे सर? उसके लिए स्पेशल ट्रेनिंग लगती है, उसके लिए स्पेशल गाइडेंस लगता है, अच्छे क्वेश्चन लगते हैं और एक स्पेसिफिक बहुत ही सिस्टमेटिक लर्निंग प्रोग्राम लगता है जो आपको चाहिए। अगर आप खुद से डेवलप कर सकते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं आपको ऐसा लगता है कि क्वेश्चन देख के हमें बनते नहीं है, कंटेंट पता है बट क्वेश्चन नहीं बन रहे, तो उसके लिए आपको प्रैक्टिस चाहिए अलॉन्ग विद द कोर्स. उसी टाइम पे जब आप कोर्स सीखते हो और एक क्वेश्चन के साथ, एक पर्टिकुलर कंसेप्ट के साथ में क्या-क्या टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं और इनको कैसे सॉल्व किया जाता है, ये सारी टेक्निक आपको लर्निंग के साथ में ही सीखनी पड़ेगी। कैसे मिलेगी वो आपको हमारी तरफ से दो ऑप्शन हैं जिनके थ्रू आप सिस्टमेटिक लर्निंग प्रोग्राम हमारा ज्वाइन कर सकते हो, अनअकैडमी प्लस आइकॉनिक। दोनों ही सब्सक्रिप्शंस में आपको टॉप एजुकेटर्स की लाइव क्लासेस मिलेंगी जो आप डेली देख सकते हैं, रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं कितनी भी टाइम्स। डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम मिलेंगे, क्विजेस मिलेंगे, प्रैक्टिस क्वेश्चंस अलग से मिलेंगे, अनअकैडमी प्लेटफॉर्म के डिजिटल नोट्स मिलेंगे, टेस्ट सीरीज मिलेगी। इसके अलावा आपको आइकॉनिक Subscription में ये बेनिफिट्स इंक्लूडेड हैं और ये एडिशनल बेनिफिट्स मिलेंगे। तो आइकॉनिक Subscription में आपको एडिशनल बेनिफिट्स में मेजरली प्रिंटेड नोट्स होंगे जो घर भेजे जाएंगे, one on one live mentorship मिलेगी जो कि एक कोच के थ्रू मिलेगी। एक कोच होंगे जो पर्सनली आप पे काम करेंगे, आपकी पर्सनलाइज्ड प्लानिंग बनाएंगे, स्ट्रेटेजी बनाएंगे, क्योंकि हर किसी का इंटरेस्ट अलग है। किसी को टीओसी पसंद आता है, किसी को सीओए पसंद आता है, किसी को ऑपरेटिंग सिस्टम पसंद नहीं आता, किसी को ऑपरेटिंग सिस्टम सबसे फेवरेट लगता है। तो आपके लिए क्या स्कोरिंग कोर्सेस हो सकते हैं, कैसे आप अपने कोर्सेस को मैनेज करेंगे, कहां से ज्यादा से ज्यादा स्कोर करने की कोशिश करेंगे, किस सीक्वेंस में आप कोर्सेस को पढ़ेंगे, बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी चीजें हैं जो आपको कोच आपके पर्सनली आपके डेली रूटीन के हिसाब से आपका स्टडी प्लान और आपके इंटरेस्ट के हिसाब से आपकी स्ट्रेटेजी बनवा के देंगे। कोई भी सब्सक्रिप्शन जब आप सिलेक्ट करेंगे अलग-अलग ड्यूरेशन के लिए अवेलेबल है, जो ड्यूरेशन आपको ठीक लगता है सिलेक्ट करो और उसके बाद ये कोड लगा लो वीदीप टेन। ये कोड लगाने से आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलता है, बट नहीं इस बार ही आपको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट। जी हाँ दोस्तों, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट आपके पास बहुत बड़ा अमाउंट सेव करने का ऑप्शन है अभी, क्योंकि प्राइस राइज होने वाले हैं। तो अगर आप उसको बीट करना चाहते हैं और ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट चाहते हैं तो जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले लीजिए ताकि आपको डिस्काउंट मिल जाए ट्वेंटी परसेंट का। प्लस आपको इस कोड को लगाने से, वीदीप टेन लगाने से मेरा पर्सनल, पर्सनल गाइडेंस भी मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि मेरे गाइडेंस में थ्रू आउट अपनी प्रिपरेशन करें, कोड लगाएं जल्दी से और सब्सक्रिप्शन ले लें। अलग-अलग बैचेस भी अभी स्टार्ट हो रही हैं। एटीन्थ ऑफ मार्च से आप देख सकते हैं, एटीन्थ ऑफ मार्च से नया बैच स्टार्ट हो रहा है GATE 24, 25 हिंदी इंग्लिश दोनों के लिए। तो आप जल्दी से सब्सक्रिप्शन लेके और अपना लर्निंग प्रोग्राम जो है जल्दी से स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि जितना जल्दी आप कोर्सेस को फिनिश करेंगे उतना ज्यादा आपका फायदा है। फायदा इसलिए है क्योंकि दोस्तों पहले तो आपको सीखना है, फिर आखिरी में उसकी प्रैक्टिस करनी है, मल्टीपल रिवीजन करने हैं। जब कोर्स ही अच्छे से समझ में नहीं आएंगे तो रिवीजन कैसे स्टार्ट कर पाओगे जल्दी, प्रैक्टिस कैसे कर पाओगे जल्दी। अगर आपको कोर्सेस ही नहीं मिल पा रहे हैं ठीक से तो आप डेफिनेटली आधा अधूरा पढ़ के और अच्छे से मार्क्स कैसे ला पाएंगे, डेफिनेटली बड़ी प्रॉब्लम आएगी। तो आप अपनी करियर को इंश्योर करने के लिए जितनी भी आपके रिसोर्सेस हैं, चाहे आपका वो टाइम है, चाहे वो दिन भर की आपकी एनर्जी है, चाहे वो थिंकिंग प्रोसेस है, चाहे वो मनी है, जितना भी आपका रिसोर्स है वो इस तरफ लगाया जाए कि आपका करियर बन पाए। क्योंकि एक बार करियर बन गया तो वहां से जो रिटर्न ऑफ आपका इन्वेस्टमेंट आएगा, चाहे वो मेंटल एनर्जी का था, आपकी थिंकिंग प्रोसेस का था या मनी का था, वो जबरदस्त रिटर्न आएगा और उससे आपका जो करियर है वो हमेशा ऊपर ऊपर और ऊपर ही जाएगा। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग सेशन होने वाला है 2D array के बारे में, बट उसके पहले आप जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए कि you guys are ready. अगर आप लोग रेडी हैं तो जल्दी से बता दीजिए ताकि फिर आज का सेशन स्टार्ट करेंगे। एक हमने array के बारे में देखा था कि array, वन डायमेंशनल array क्या होता है। वन डायमेंशनल array एक ऐसा array होता है जो collection of similar data type होता है। कैसे उसको डिक्लेयर करते हैं हमने वो भी देख लिया था कि पहले तो डेटा टाइप, उसके बाद array का नाम और ब्रैकेट में साइज, ये हमने देख लिया था, सेमीकॉलन, है ना। फिर हमने ये भी देखा था कि ये array कॉन्सिक्यूटिव लोकेशन पे स्टोर्ड रहता है। फिर हमने ये भी देखा था कि हर एक एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए उसका इंडेक्स होता है। ये सब हम कल देख चुके थे। सिमिलर डेटा टाइप एलिमेंट का कलेक्शन होता है array, कैरेक्टरिस्टिक होती है कि कॉन्सिक्यूटिव मेमोरी लोकेशन पे एलिमेंट्स स्टोर रहते हैं और सेट ऑफ इंडेक्सेस के थ्रू हम एलिमेंट्स को एक्सेस करते हैं। जल्दी से बताओ कि स्टार्टिंग इंडेक्स क्या होता है array का। इंडेक्स जो स्टार्ट होता है वो कहां से होता है? Index starts from zero, zero से ये स्टार्ट होता है। ठीक है, अब बात करते हैं आगे इस बात की कि टू डायमेंशनल array क्या होता है। टू डायमेंशनल array होता है वन डायमेंशनल arrays का भी कलेक्शन। एक एक सिंगल सिंगल एलिमेंट का कलेक्शन बनाया, पांच साइज, दस साइज, पंद्रह साइज, ट्वेंटी साइज का, तो वो क्या था? एक single array, one dimensional array, जिसमें एक ही डायमेंशन में लीनियरली हमारे पास एलिमेंट्स थे और वो एलिमेंट्स जो हैं हम इंडेक्सेस के थ्रू एक्सेस कर पा रहे थे। अभी हमारे पास 2D array जो है, हम इसकी डेफिनेशन लिखेंगे, it is a collection of One dimensional arrays, जो बेसिक एरेज होते हैं ना उनका कलेक्शन, कि one dimensional arrays multiple arrays हैं हमारे पास। कितने array हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, मल्टीपल एरेज हैं हमारे पास वन डायमेंशनल वाले, तो वो बोलेंगे 2D array. ठीक है, अब 2D array जो है, है तो array he, it is collection of multiple one dimensional array. ठीक है सर, इसको डिक्लेयर कैसे करते हैं सर? इसको डिक्लेरेशन, इसका डिक्लेरेशन कैसे करते हैं? इसका डिक्लेरेशन बड़ा सिंपल सा है। पहले तो हम लिखेंगे डेटा टाइप, फिर हम लिखेंगे नाम, फिर यहां लिखेंगे साइज वन और साइज टू। अब ये सर साइज वन और साइज टू है क्या? साइज वन और साइज टू है क्या? ये साइज वन और साइज टू जो है ना, ये है हमारे साइज वन है कि कितने वन डायमेंशनल एरेज आपके पास रहेंगे, और साइज टू जो है वो बताएगा कि एक वन डायमेंशनल array में आपके पास कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं। देखो हमने कहा वन डी array का कलेक्शन है, ठीक है, तो सर बताओ वन डी array कितने? इतने। हर एक वन डी array में कितने कितने एलिमेंट? इतने इतने एलिमेंट। ठीक है, कोई बोल रहा है रो और कॉलम, तो देखो रो और कॉलम का जो नाम है वो मैट्रिक्स से आता है बच्चा। मैट्रिक्स जो है वो मैथमेटिक्स का एक सिंपल सा you know, आ, फंडा होता है, जिस मैथमेटिक्स के फंडे को हम, या मैथमेटिक्स का लीनियर अलजेब्रा का एक कंस्ट्रक्ट है, उस पर्टिकुलर चीज को हम यहां पे क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। किससे कंपेयर करते हैं? किससे कंपेयर करते हैं? इस टू डायमेंशनल array से। बट बेसिकली साइज वन और साइज टू है क्या? साइज वन है number of one dimensional arrays, कितने वन डायमेंशनल एरेज हमारे पास हैं, और साइज टू जो है वो है number of elements in each one D array, हर एक वन डी array में कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे। चलो एग्जाम्पल हम यहां पे एक ले लेते हैं। हमने सुना या हमने लिखा कि इंटीजर टाइप का डेटा टाइप हमने लिया, नाम लिया array का कैपिटल ए, यहां पे लिखी है साइज वन है थ्री और साइज टू है फोर। What does it mean? हमारे पास तीन वन डी array हैं, हर एक वन डायमेंशनल array में चार चार एलिमेंट होने चाहिए। हर एक वन डायमेंशनल array में चार चार एलिमेंट्स होने चाहिए। तो हमने यहां लिखा हमारे पास एक, दो और तीन वन डायमेंशनल arrays हैं। हर एक एलिमेंट में चार, हर एक array में चार चार एलिमेंट्स होने चाहिए। ये देखो हर एक में चार चार एलिमेंट्स हैं इस तरीके से, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। ये ऐसा कुछ आप टू डायमेंशनल array को इमेजिन करोगे, ठीक है। तो तीन आपके पास arrays, हर एक array का एलिमेंट्स कितना, एक एक array में चार चार। अब इसको अगर आप कंपेयर करेंगे आपके मैट्रिक्स से, तो इसको आप मैट्रिक्स के तरीके से देखेंगे तो number of number of one D arrays size one is nothing but number of rows. कितनी रो हैं आपके पास इस मैट्रिक्स में? एक दो तीन रोज हैं। हर एक रो में कितने कॉलम्स हैं? टोटल चार कॉलम्स हैं। तो आप यहां पे लिखेंगे size two is nothing but number of columns. But ये रो और कॉलम जो टर्मिनोलॉजीज हैं वो किसकी है बच्चा? वो है मैथमेटिक्स के मैट्रिक्स की, और ये है प्रोग्रामिंग का 2D array. तो ये टर्म्स हम यहां पे मैच तो करा लेंगे बिल्कुल, बट ये टर्म्स जो है कहां से आ रही हैं? मैथ से आ रही है, मैट्रिक्स से आ रही है। ये मैट्रिक्स नहीं है, this is not matrix, please remember this, this is not matrix, it is actually 2D array. इसको हम जस्ट मैट्रिक्स को स्टोर करने के लिए काम आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। अगर एक मैथमेटिक्स का मैट्रिक्स है उसको आप यहां पे स्टोर करा सकते हैं, बिल्कुल करा सकते हैं टू डायमेंशनल array में। बट ये है क्या? ये टू डायमेंशनल array है। अब एक सिंपल सी चीज, वन डायमेंशनल array में भी सर इंडेक्सिंग जो स्टार्ट हो रही थी जीरो से हो रही थी, बिल्कुल। तो यहां पे भी जो हमारे इंडेक्सिंग है या हर एक रो का हर एक कॉलम का नंबर है वो स्टार्ट कहां से होगा? वो जीरो से ही होगा सर। तो रो तीन रोज हैं हमारे पास, तो रो नंबर क्या हो जाएंगे? जीरो, वन और टू। कॉलम्स कितने हैं? चार। तो नंबरिंग जीरो से स्टार्ट होगी, column number zero, column number one, column number two, column number three. हर एक एलिमेंट को आइडेंटिफाई करने के लिए, यूनिकली एक्सेस करने के लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा? सबसे पहले उसका रो नंबर और उसके बाद कॉलम नंबर। जैसे कि ये एलिमेंट, ये रो जीरो का column zero element, this row zero का कॉलम वन एलिमेंट, ये रो जीरो का कॉलम टू एलिमेंट, ये रो जीरो का कॉलम थ्री एलिमेंट, ये रो वन का जीरो, वन का वन, वन का टू, वन का थ्री, टू का जीरो, टू का वन, टू का टू, टू का थ्री। तो कैसे एक्सेस करेंगे? किसी एलिमेंट का इंडेक्स लिखेंगे, कैसे लिखेंगे? एलिमेंट एक्सेस्ड कि array का नाम, उसका रो नंबर और कॉलम नंबर। पहले रो नंबर लिखेंगे, फिर कॉलम नंबर स्क्वायर ब्रैकेट में। स्क्वायर ब्रैकेट क्यों? क्योंकि देखो बॉस, ये हमारी मेथड जो है ये हमारे वन डी array से भी थी कि वन डी array में हर एक एलिमेंट का इंडेक्स था, इसका भी इंडेक्स है जीरो और जीरो। तो इंडेक्स हम कैसे लिखते हैं? स्क्वायर ब्रैकेट में लिखते हैं। जैसे कि हर एक एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए। इस एलिमेंट को एक्सेस अगर मुझे करना है, कलर चेंज कर लेते हैं यहाँ पे, तो इस एलिमेंट को अगर एक्सेस करना है कैसे लिखोगे, array का नाम जीरो जीरो। इस एलिमेंट को एक्सेस करना है तो array का नाम जीरो और वन। इस एलिमेंट को एक्सेस करना है तो जीरो टू, इसका जीरो और थ्री। सिमिलरली ये A of one and zero, A of one and one, A of one two और ये ए ऑफ वन थ्री। ये हो जाएगा A of two zero, A of two and one, A of two two and A of two three. इस तरीके से हर एक एलिमेंट जो है वो एक्सेसिबल रहेगा। याद रखिएगा एक ही स्क्वायर ब्रैकेट में हम नहीं लिख पाएंगे, अलग-अलग स्क्वायर ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा, पहले रो और फिर कॉलम का नंबर। क्या ये क्लियर है सबको? क्या ये क्लियर है सबको? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फिर 2D array का जो हमने डिक्लेरेशन यहां पे किया था, अब एक छोटा सा एग्जाम्पल और ले लेता हूं। सपोज मेरे पास है एक फ्लोट टाइप का array जिसका नाम है कैपिटल बी। यहां लिखा है मैंने five, uh, four comma seven. What does it mean? यहां पे हमारे पास चार रोज हैं और सेवन कॉलम्स हैं, ठीक है। अच्छा, एक छोटी सी चीज मैं पूछना चाहता हूं, इस array में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं? तीन रो, हर एक रो में चार चार एलिमेंट, तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स अगर कोई गिनना चाहे तो कितना गिन सकता है? टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स अगर कोई काउंट करना चाहे कि इस array में कितने एलिमेंट्स हम स्टोर कर रहे हैं, तो आप क्या लिखेंगे? Size number one into size number two लिखेंगे ऐसा। हमारे पास कितनी रोज हैं? तीन रोज हैं, चार कॉलम हैं, three row into four columns, total twelve elements. यहां पे कितने एलिमेंट है? Four into seven, four into seven कितना होता है? सात चौका अट्ठाईस, twenty eight, twenty eight number of element रहेंगे। अच्छा, अगर मैं इससे पूछूं कि इस array को मेमोरी में अगर स्टोर करना है तो मेमोरी में स्टोर करने के लिए टोटल स्पेस कितनी लगेगी? Total space required to store this particular array in the memory. तो अब बारह एलिमेंट है, हर एक एलिमेंट को कितना साइज लगता है? सर इंटीजर का एक एलिमेंट दो बाइट पे स्टोर रहता है, तो बताइए कितना स्पेस लगेगा? ट्वेंटी फोर बाइट का स्पेस लगेगा इस मेमोरी, इसको मेमोरी में स्टोर करने के लिए। How many bytes? Twenty four bytes का स्पेस लगेगा, ट्वेंटी फोर बाइट्स इन मेमोरी। क्यों ऐसा क्यों लिखा? क्योंकि हर एक एलिमेंट को दो दो बाइट पे हम स्टोर कर सकते हैं इंटीजर के। अच्छा, सिमिलरली यहां पे अगर हमारे पास नंबर ऑफ एलिमेंट्स हुए तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स तो हो जाएंगे Four into seven twenty eight. But अगर हमसे पूछेगा कि साइज या total space required in the memory to store entire array कितना लगेगा, 28 तो एलिमेंट है, हर एक एलिमेंट को चार चार बाइट लगेगा। क्यों सर? ये देखो फ्लोट टाइप का array है, फ्लोट टाइप का array है। अरे अभी गलती से गलत कर दिया, फ्लोट है ना, इंटीजर नहीं है, इंटीजर नहीं है, ये फ्लोट है। फ्लोट है तो कितना स्पेस लगेगा, हर एक को चार चार बाइट लगेगी ना। बताओ कितना आता है, 128, पच्चीस चौक सौ, तीन चौक बारह, नहीं 112, 112 बाइट्स। चल आगे बढ़ते हैं। तो अब ये डिक्लेरेशन तो आपको पता चल गया कि 2D array को हम डिक्लेयर कैसे करते हैं, है ना, समझ में आ गई बात इतनी तो ओके। अब बात करते हैं कि अगर हमें 2D array को इनिशियलाइज करना है तो कैसे करेंगे। 2D array को अगर हमें इनिशियलाइज करना है तो हर एक रो के हर एक एलिमेंट को हमें देना पड़ेगा, हर एक रो के हर एक एलिमेंट को हमें क्या करना पड़ेगा, इंसर्ट करना पड़ेगा। अच्छा, एक छोटी सी चीज मैं पहले यहां लिख देता हूं कि अगर आपने एक 2D array मान लो बना लिया, किस साइज का, फोर क्रॉस सेवन साइज का, फोर नंबर ऑफ arrays हैं, हर एक array में सेवन एलिमेंट्स हैं, या फिर फोर रोज हैं, हर एक रो में सेवन कॉलम्स हैं। अब इस array को मुझे कीबोर्ड से हर एक एलिमेंट को इंसर्ट कराना है। अगर मैं चाहता हूं कि कीबोर्ड से सारे एलिमेंट इंसर्ट हों तो मैं क्या करूंगा, मैं लूप लिखूंगा। अब देखो 1D array में एक सिंगल लूप की जरूरत थी ताकि हम उसे एक्सेस कर पाए या प्रिंट कर पाए। यहां पे हमें क्या करना पड़ेगा, 2D array में हमें दो लूप लिखने पड़ेंगे, एक के अंदर एक। एक लूप चलेगा रो के लिए, दूसरा लूप चलेगा कॉलम के लिए। तो हमें क्या करना पड़ेगा, दो लूप लिखने पड़ेंगे। तो हम क्या करेंगे, दो इंटीजर वेरिएबल लेंगे, कोई भी आप ले सकते हैं, इन जनरल दुनिया में यूनिवर्सल है, आई और जे इंडेक्सिंग के लिए यूज में आते हैं, आई रो के लिए, जे कॉलम के लिए, which is quite usual thing. ऐसा जरूरी नहीं कि ये स्टैंडर्ड है कि हमेशा ही यूज होगा, ऐसा नहीं है, बट हाँ हमेशा यूज होते हैं मैक्सिमम टाइम। तो हमने दो इंटीजर ले लिए। अब हम चाहते हैं इस बी array को एक्सेस किया जाए, तो हम क्या लिखेंगे, एक लूप लिखेंगे पहले, आई की वैल्यू रो के लिए लिखेंगे सबसे पहले। तो रो कहां से कहां तक चलती है भैया, रो चलती है हमारी, रो चलती है हमारी फोर तक। तो इंडेक्सिंग कहां से स्टार्ट होगी, जीरो से।
I less than four तक चलेगा। क्यों? अगर चार रो है, रो नंबर होगा जीरो वन टू और थ्री, इसलिए लेस देन फोर तक चलाया, आई प्लस प्लस। फिर इस लूप के अंदर एक और लूप लिखेंगे, वो कॉलम के लिए चलेगा। रो नंबर जीरो में सेवन कॉलम्स है, zero to six. Row number one में सेवन कॉलम्स है, रो नंबर टू में भी सेवन, रो नंबर थ्री में भी सेवन। तो हम क्या करेंगे, रो नंबर जीरो के लिए पूरे सेवन टाइम्स अंदर का लूप चलाएंगे। अंदर का लूप कहां से स्टार्ट होगा भैया? जीरो से, क्योंकि इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती। कहां तक चलेगा? लेस देन सेवन, सिक्स इंडेक्स आखिरी रहेगा, जे प्लस प्लस। और इस लूप के अंदर हम क्या लिखेंगे? स्कैनएफ फंक्शन लिख देंगे। क्या लिखेंगे स्कैनएफ फंक्शन में? परसेंटेज एफ। क्यों सर? फ्लोट टाइप का है ना सर, ये फ्लोट टाइप का वेरिएबल है, इसमें एक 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 एक, तो ये array अगर फ्लोट टाइप का है परसेंटेज एफ लिखना पड़ेगा। एम परसेंट क्या लिखेंगे? A of I J. Initially I की वैल्यू जीरो, जे की वैल्यू, फिर अंदर आए, कंडीशन ट्रू हुई तो जे की वैल्यू जीरो से सिक्स तक ये चलेगा, तो A of zero comma one, zero two, zero three, zero four, zero five, zero six तक हमारे पास सारी वैल्यूज आ जाएंगी। फिर इनर लूप खत्म सिक्स तक जाने के बाद, फिर ऊपर गए, आई की वैल्यू वन के लिए पूरा इनर लूप चला, one zero one one, one two, one three, one four, one five, one six. फिर आई की वैल्यू टू के लिए two zero two one, two two, two two, two three तक से लेके टू सिक्स तक, फिर आई की वैल्यू थ्री के लिए थ्री जीरो से लेके थ्री सिक्स तक, इस तरीके से ये लूप चलेगा। ठीक है, अब बात करते हैं आगे की। आगे की बात क्या है कि सर अगर हमें अभी हमने ये जो एक्सेस किया ना एलिमेंट, ये कैसे एक्सेस किया? पहले आप ए ऑफ जीरो जीरो को स्कैन करेंगे, उसके बाद में ए ऑफ जीरो वन को स्कैन करेंगे, उसके बाद आप ए ऑफ जीरो कॉमा टू को स्कैन करेंगे। मतलब आप रो वाइज एक्सेस कर रहे हो array का। ये क्या है? रो वाइज एक्सेस है। array की पहले पहली पूरी रो, फिर सेकंड रो, फिर थर्ड रो, फिर फोर्थ रो, ऐसे आप एक्सेस कर रहे हो। अगर आप चाहते हो कि array को एक्सेस किया जाए, जो आपका array है वो array एक्सेस अगर आप चाहते हो कि कॉलम वाइज हो, कि पहले पूरा कॉलम एक्सेस हो, उसके बाद सेकंड कॉलम, कैसे? सबसे पहले आप चाहते हो कि ए ऑफ जीरो जीरो के एक्सेस होने के बाद में, या array of B of zero zero access होने के बाद में, अच्छा यहाँ पे बी लिखना पड़ेगा मुझे, एम परसेंट बी, क्योंकि array का नाम बी है, ठीक है। तो आप बी ऑफ जीरो जीरो के बाद में आप चाहते हैं कि नेक्स्ट वन जीरो एक्सेस हो, फिर टू जीरो एक्सेस हो, और उसके बाद में थ्री जीरो एक्सेस हो, दैट्स इट, और फिर लूप क्लोज हो जाए। अगर आप ऐसा चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा?
आपको क्या करना पड़ेगा? अगर आप चाहते हैं कि जो रोज हैं वो इंक्रीज हो और कॉलम जो हैं वो वहीं के वहीं रहे, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? इस लूप को थोड़ा सा बदलना पड़ेगा, इस लूप को थोड़ा सा बदलना पड़ेगा। ठीक है, तो क्या करेंगे हम, सुनिए जरा, हमको क्या करना है, ये कॉलम कांस्टेंट रखना है, तो हम जे बाहर लिखेंगे, zero j less than seven j plus plus. हम क्या करेंगे, जे बाहर लिखेंगे और आई अंदर लिखेंगे। आई की वैल्यू जीरो से लेके I less than four I plus plus. अब देखो आप इंडेक्सिंग जो है ना वो आई जे आगे पीछे कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट एक चीज का ध्यान रखना, यहां पे अगर आई रो के लिए यूज हो रहा है, जे कॉलम के लिए यूज हो रहा है, तो वैसे ही वही करना है, याद रखना वही करना है। ठीक है, तो हमने आई, जे कॉलम के लिए, रो के लिए ये कर लिया और आई प्लस प्लस लिख दिया। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, अब देखिए हमारे पास यहां पे आई रिप्रेजेंट कर रहा है रो, कॉलम रिप्रेजेंट कर रहा है जे, तो हम यहां पे जो स्टेटमेंट लिखेंगे उसमें लिखेंगे B of I comma J. आपने जे को बाहर लिख दिया, आई को अंदर लिखा, तो पहले आई ही लिखोगे, जे लिखोगे। उल्टा भी पॉसिबल है, अगर array एक्सेस आप कॉलम वाइज करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पे क्या होगा, सबसे पहले जे की वैल्यू जीरो, मतलब कि कॉलम नंबर जीरो, उसके लिए रो नंबर जीरो से थ्री, तो रो नंबर जीरो से थ्री चल जाएगा, कॉलम वही जे, जे जीरो ही रहेगा। आप इसको उल्टा भी कर सकते हैं, अगर आप कॉलम वाइज एक्सेस करना चाहते हैं तो आप ऐसा कीजिए कि आप रो बाहर ही लिखिए, आई की value zero, I less than four, I plus plus, J की value zero, J less than seven, J plus plus. आप क्या लिखेंगे यहां पे, B of J comma. क्या ये काम करेगा? क्या ये काम करेगा? बी होगा, हाँ जी, ये लिखा बिल्कुल, ये देखो आई जे, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। क्या ये काम करेगा अगर हमने जे पहले लिख दिया, column number zero, row number zero, column number one, यहां पे अगर ऐसा लिख दिया तो क्या होगा? यहां पे अगर ऐसा लिखा है स्कैनएफ में तो क्या होगा? क्या ये काम करेगा? Percentage F M percent this, क्या ये काम करेगा? क्या होगा बताओ जरा, कैसे काम करेगा ये बताओ जरा। सबसे पहले आई की वैल्यू है जीरो, है ना, फिर जे की वैल्यू है जीरो, तो सबसे पहले तो हमने B zero comma zero access कर लिया। फिर क्या होगा, जे की वैल्यू वन हो जाएगी, है ना। अब हमने वन जीरो एक्सेस करना है, गड़बड़ हो जाएगी सर। कैसे? हमारे पास में ये कॉलम अगर पहले लिखा हमने, रो नंबर बाद में लिखी तो गड़बड़ हो जाएगी। क्यों? क्योंकि हमारे पास क्या हुआ यहां पे, हमारे पास में नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स अलग अलग हैं। इसको हमने, इसको हमने कॉल रो नंबर बना दिया, इसको कॉलम नंबर बना दिया, इसलिए गड़बड़। तो हमें करना क्या है, हमें करना ये है, ये काम नहीं करेगा, वोंट वर्क। क्यों नहीं काम करेगा? क्योंकि हमने ये आई और जे का सीक्वेंसिंग बदला नहीं है और ये जो नंबर्स हैं वो बदले नहीं है। अगर हमें नंबर बदलने होंगे तो काम चल जाएगा। यहां पे less than equal to seven कर दो, यहां less than seven less than four करो, करेगा, बिल्कुल काम करेगा, फिर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट काम करेगा। चलिए अब हम बात करते हैं 2D array के इनिशियलाइजेशन के बारे में। इनिशियलाइजेशन का मतलब, इनिशियलाइजेशन का मतलब है कि ऑलरेडी हम चाहते हैं, ऑलरेडी हमें, हम चाहते हैं कि हमारे पास ये 2D array जब हम बनाएं तभी इसकी इनिशियली वैल्यू डाल दें। 2D array जब डिक्लेयर करें तभी हम वैल्यू डाल दें शुरुआत में, बाद में चेंज कर सकते हैं बिल्कुल, वो कांस्टेंट नहीं बनेगा, वो वेरिएबल ही रहेगा, बट हम शुरुआत में ही कोई वैल्यू चाहते हैं उसको देना। अगर हम शुरुआत में ही वैल्यू देना चाहते हैं तो क्या होगा, तो उसके लिए आपको ऐसा कुछ लिखना पड़ेगा। लेट्स से मैंने इंटीजर टाइप का एक array बनाया ए, जिसकी साइज है थ्री कॉमा फोर। इनिशियलाइज करने के लिए इक्वल टू लिखते हैं हम और करली ब्रेसेस में वैल्यूज रखते हैं। ये हमने कल देखा था बेसिक array के इनिशियलाइजेशन में, है ना। तो हम यहां लिखेंगे करली ब्रेसेस में वैल्यूज। बट प्रॉब्लम पता है क्या है यहां? प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास वैल्यूज जो हैं वो टू डायमेंशनल में हमें देनी पड़ेंगी। तो टू डायमेंशनल में वैल्यूज देने के लिए हमें डबल डायमेंशन बनाना पड़ेगा, हर एक रो वाइज वैल्यूज देनी पड़ेंगी। Row wise value, sorry, row wise values क्या देनी पड़ेंगी? हर एक रो में कितनी कितनी वैल्यूज है? चार। तो चार चार वैल्यूज का एक ऐसा करली ब्रेसेस का कलेक्शन बनाना पड़ेगा। हमने सबसे पहले वैल्यूज दी हैं वन, टू, थ्री और फोर। तो ये चार वैल्यू की पहली रो खत्म करली ब्रेस के अंदर, कॉमा, फिर दूसरी वैल्यूज, चार वैल्यूज और पांच, छह, सात, आठ।
करली ब्रेस खत्म। फिर एक और रो ऐसी चाहिए चार एलिमेंट की, एक और रो दीजिए सर, नाइन टेन इलेवन और ट्वेल्व। इस तरीके से इनिशियलाइजेशन होगा। ये इस रो का एंड, ये पूरे array का end. This is the way we will write the initialization statement. समझ में आई बात? तो ये array कैसा दिखेगा हमारे पास, वन टू थ्री फोर पहली row, five six seven eight second row, nine ten eleven twelve next row. ये इस तरीके से आपके पास जीरो वन टू रोज और जीरो वन टू थ्री कॉलम्स आपको दिख जाएँगे। इस तरीके से इनिशियलाइजेशन हो जाएगा हर एक एलिमेंट का। This is the 2D array initialization. अब आपको क्या करना है, देखिए आप में से काफी सारे लोग, लगभग सारे ही लोग कहीं ना कहीं किसी ना किसी c programming का कंपाइलर यूज करते होंगे। नहीं करते हैं तो टर्बो सी थ्री एक ऐसा कंपाइलर है जो GATE के सिलेबस में जो कंपाइलर यूज होता है उसके सबसे नजदीक है। तो टर्बो सी थ्री आप यूज करो और प्रोग्राम लिख के और रन करने की कोशिश करो। जो जो चीजें हमने लिखी हैं इनको खुद से लिख के चला के देखो, आपको बड़ा मजा आएगा। अब यहां पे ना आपको थोड़ा सा खेल खेलना है खुद से, ठीक है। मैं अभी इसलिए नहीं बता रहा हूं ताकि आप लोगों को खुद से करने को मिले, अदरवाइज अपकमिंग सेशंस में हम इन बारे में और डिटेल में बात करेंगे। तो जब हम array का इनिशियलाइजेशन, 2D array का इनिशियलाइजेशन करते हैं और मान लो हमने ऐसा कुछ लिखा थ्री कॉमा फोर, तीन रोज हैं, चार कॉलम्स हैं, बट हमने वन टू थ्री फोर एक रो दी और दूसरी रो दे दी पांच छह सात आठ, तो लास्ट वाली रो का क्या होगा sir? What happens in that case? क्या होगा अब, क्या होगा? तो ये जो चीज मैंने यहां लिखी है इसको आप चला के देखो और इसको प्रिंट करा के देखो। कैसे प्रिंट कराओगे? इसको प्रिंट कराने के लिए पहले ऐसे इनिशियलाइज करा दो, उसके बाद ऐसा डबल क्या लिख दो, ऐसा वाला डबल लूप लिख दो और डबल लूप में प्रिंट कराने की कोशिश करो ए ऑफ आई जे, है ना, प्रिंट कराने की कोशिश करो, क्या आता है देखिए जरा। For i equals to zero, i less than three, i plus plus, for j equals to zero, j semicolon लगाना पड़ेगा, j less than four लिखना पड़ेगा, नंबर ऑफ कॉलम्स चार हैं। फिर इसमें आप प्रिंट कराने की कोशिश करेंगे, प्रिंट एफ परसेंटेज डी, थोड़ा सा स्पेस छोड़ दीजिएगा यहां पे, ए ऑफ आई जे।
है ना। अब एक छोटी सी चीज ये कर देना कि आपको ये array की तरह दिखे, इसके लिए आप क्या कर देना, यहाँ पे दो स्पेस डाल देना और जैसे ये अंदर वाला लूप खत्म हो तो यहाँ पे लिखिएगा प्रिंट एफ बैकस्लैश एन। ये प्रिंट एफ बैकस्लैश एन करने से क्या होगा, एक पूरी रो जब प्रिंट हो जाएगी, एक रो के सारे कॉलम, जब ये लूप ब्रेक होगा तो उसके बाद में क्या होगा, हम नई रो पे आ जाएंगे, नई लाइन पे आ जाएंगे ना, तो उससे नया वाला रो जो है नई लाइन में प्रिंट होगा, तो हमें हर एक रो अलग-अलग दिखेगी, है ना। ऐसा करके देखना बड़ा मजा आएगा, सीरियसली बहुत मजा आएगा, आपको नया नया कुछ सीखने को मिलेगा। तो अभी हमने एक रो ही स्किप कर दी कि इनिशियलाइजेशन में हमने एक रो डाली ही नहीं, तो अब प्रिंट क्या होगा ये आपको चेक करना है। चेक आउटपुट, आउटपुट क्या आएगा ये आपको एक बार चला के देखना है। अपकमिंग सेशंस में हम इसको कवर करेंगे कि कैसे इनिशियलाइजेशन वर्क करता है अगर आपने एक पूरी की पूरी रो जो है स्किप कर दी। क्या बची हुई रो पूरी की पूरी जीरो से इनिशियलाइज हो जाती है, जैसा कि array में होता है कि अगर आपने एलिमेंट्स नहीं दिए या आपने एलिमेंट कम दिए तो फिर क्या इनिशियलाइजेशन होता है। वन डी array में तो बचे हुए सब जीरो से इनिशियलाइज हो जाते हैं, 2d array में क्या सीन बनता है ये आप एक बार जरूर देखें। दूसरा, अगर आपने ऐसा लिखा इंटीजर ए ऑफ रो थ्री दिए, कॉलम दिए नहीं, नंबर ऑफ रोज तीन दे दी, कॉलम दिया नहीं, है ना, और आपने one two three four five six seven eight nine ऐसा दे दिया, नाइन एलिमेंट दे दिए, अब क्या होगा, कैसे 2d array बनेगा, कैसे ये 2d array बनेगा? क्या तीन रोज में नाइन एलिमेंट, तीन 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 कॉलम हर एक रो में ऐसे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे ये एलिमेंट, कि पहले तीन एलिमेंट एक रो के, फिर नेक्स्ट तीन एलिमेंट दूसरी रो के, नेक्स्ट तीन एलिमेंट तीसरी रो के, टोटल नाइन एलिमेंट्स थ्री क्रॉस थ्री का आपके पास में एक 2d array बन गया। क्या ऐसा होगा? चला के देखो, मजा आएगा। कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपके दिमाग में मैं बिठा रहा हूं अभी, ताकि इन सारी चीजों को हम एक क्लास में डिस्कस कर पाए। बट बिफोर that, जब आप लोग खुद से चला के देखेंगे आपको लर्निंग जो है लॉन्ग लास्टिंग रहेगी, क्योंकि आपको याद रहेगा अच्छा ऐसा होता है जब आप खुद से प्रोग्राम चला के देखते हो तो। तो चला के देखो क्या आता है, आउटपुट क्या आता है, समझ में आएगा, है ना। उल्टा कर दो कि अगर हमने, हो सकता है एरर आ जाए, हो सकता है एरर आ जाए, अभी मैं कुछ भी नहीं बता रहा हूं। हां, अगर हमने रोज नहीं दिए और हर एक रो के कॉलम दे दिए और फिर यही नाइन एलिमेंट्स को हमने इनिशियलाइजेशन में भेजा, कोई रो कॉलम का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं दिया, सारे के सारे एलिमेंट ऐसे इट डाल दिए, तो क्या होगा? What happens? अगर हमने यहां पे रो कॉलम दोनों बराबर कर दिए कि थ्री थ्री है, दोनों दिए हैं, बट इनिशियलाइजेशन ऐसा कर्ली ब्रेसेस में रो वाइज करने की बजाय हम अगर इसको एज इट इज करें तो क्या ये एक्सेप्ट करेगा? जानने के लिए प्रोग्राम रन करके देखिए। अरे एक बार का प्रोग्राम लिखना है, उसके बाद में खाली एक एक वैल्यूज को चेंज करते रहना है, दैट्स इट। देखिए जरा क्या होगा, आपको पता चलेगा। जब आपको पता चलेगा बड़ा मजा आएगा, समझ में आएगा कि कब क्या होगा, क्या किसी में एरर आएगी या नहीं आएगी, एरर नहीं आएगी तो कैसे ये एलिमेंट्स जो हैं रोज कॉलम्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, किस तरीके से होंगे, ये आप एक बार आप जरूर चेक करिए, मजा आएगा, बहुत मजा आएगा समझ के। ठीक है, ओके, इज दैट फाइन? ये इतना आप सब लोगों को जो इनिशियलाइजेशन के बारे में क्लियर है। तो 2D array का ये हम इनिशियलाइजेशन के बारे में ही बात कर रहे थे। ठीक है, अब बात करते हैं स्टोरेज स्कीम की। 2D array का जो स्टोरेज होता है वो दो टाइप का होता है। अब 2D array जो है, है तो ऐसा प्लेन टाइप का है ना, टू डायमेंशनल है। अब मेमोरी जो होती है वो तो वन डायमेंशनल ही होती है ना, मेमोरी जो है वो तो सीक्वेंशियल होती है। एड्रेस होता है 200, 201, 202, 203, 304, 205, इस तरीके से। अब इस सीक्वेंशियल मेमोरी में, वन डायमेंशनल मेमोरी में 2D array को स्टोर कैसे किया जाए? 2D array को स्टोर करने के लिए हमें यहां पे क्या लगता है, यहां पे स्कीम यूज करनी पड़ेगी कि एक एक एलिमेंट उठाएंगे हम और स्टोर करेंगे सीक्वेंशियली, बट वो एलिमेंट किस सीक्वेंस में होंगे, क्या row by row element store करें या कॉलम बाय कॉलम? अगर रो बाय रो स्टोर करेंगे तो पहले पूरी रो के एक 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 element one by one by one store होंगे, फिर नेक्स्ट रो, फिर नेक्स्ट रो सीक्वेंस में। या फिर अगर कॉलम बाय कॉलम स्टोर करेंगे तो पहले पहली कॉलम के सारे एलिमेंट, फिर दूसरी कॉलम के सारे एलिमेंट, फिर तीसरी कॉलम के सारे एलिमेंट, फिर चौथी कॉलम के सारे एलिमेंट, ऐसे हम स्टोरेज करेंगे। तो ये दो अलग-अलग स्टोरेज स्कीम है जिनका नाम है row major order and column major order. अगर रो बाय रो स्टोर करेंगे तो row major order, column by column store करेंगे तो कॉलम मेजर ऑर्डर। ठीक है, तो दोनों में से कोई भी स्टोरेज यूज हो सकता है। सी लैंग्वेज जो है उसमें by default row major order use होता है, तो सी लैंग्वेज जो हम पढ़ते हैं उसके लिए रो मेजर ऑर्डर यूज होता है। बट डेटा स्ट्रक्चर जब हम पढ़ते हैं तो उसमें हम किसी भी programming language को इंक्लूड नहीं करते, वो कॉमन चीज अगर होती है तो रो मेजर कॉलम मेजर कुछ भी स्टोर हो सकता है।
ठीक है, चलिए, तो रो मेजर ऑर्डर जो है उसमें होता क्या है, एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। अज्यूमिंग कि हमारे पास एक इंटीजर array है, छोटा सा थ्री कॉमा टू का, छोटा हो जाएगा ज्यादा, थ्री कॉमा फोर ले लेते हैं। थ्री कॉमा फोर का हमारे पास तीन रोज हैं, हर एक रो में चार कॉलम हैं। ठीक है, तो एलिमेंट्स कैसे होंगे? एलिमेंट हमारे पास होंगे A of zero zero, zero one, zero two and zero three, है ना। ये एक रो के चार column. Similarly next row one one zero, one one, one two and one three. फिर नेक्स्ट कॉल रो हमारे पास number two, row zero column two, column number one, row two column number two and row two column number three. अब अगर इन्हें हमें स्टोर करना है रो मेजर ऑर्डर में, तो रो मेजर ऑर्डर में स्टोर कैसे करना है? चलिए तो एक काम करते हैं, इसको मेमोरी में स्टोर जो करेंगे हम, मेमोरी को आड़ा कर लेते हैं ऐसे ताकि मुझे बनाना आसान हो जाए इसको। ठीक है, तो मेमोरी में, मेमोरी में सबसे पहले सबसे पहला एलिमेंट स्टोर होगा रो का ए ऑफ जीरो जीरो। तो रो वाइज अगर हमें स्टोर करना है तो सबसे पहले A of zero zero store हो गया। उसके बाद पहले पूरी रो स्टोर करनी है, ये फिर ये फिर ये फिर ये, सीक्वेंस में पूरी रो स्टोर कर दो। तो सीक्वेंस में सबसे पहले ये स्टार स्टोर कर दिया, अब नेक्स्ट रो, उसी रो का नेक्स्ट एलिमेंट स्टोर किया, उसके बाद उसी रो का नेक्स्ट एलिमेंट स्टोर किया जीरो टू, और उसके बाद में जीरो थ्री। ये जब स्टोर हो गया, ये पहली रो स्टोर हो गई आपकी, फर्स्ट रो स्टोर हो गई सर, जी हाँ, जीरो एथ रो स्टोर हो गई, this is zero एथ रो हो गई। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट रो, रो नंबर वन का कॉलम जीरो, रो नंबर वन का कॉलम वन, रो नंबर वन का column number two and row number one का कॉलम नंबर थ्री। ये हो गए हमारे पास फर्स्ट रो। और उसके बाद में लास्ट में आएगा हमारे पास सेकेंड रो, तो रो नंबर टू का कॉलम जीरो, रो नंबर टू का column number one, row number two का column number two and row number two का कॉलम नंबर थ्री। इस तरीके से आपके पास यहाँ से लेके यहाँ तक third, yes sorry second row भी स्टोर हो जाएगी। तीन रो हैं आपके पास, रो नंबर जीरो वन टू। इस तरीके से मेमोरी में ये स्टोर होता है। ठीक है, अब यहाँ पे आती है बात, यहाँ पे आती है बात कि array का बेस एड्रेस तो आपको सबको पता है, होता है। ठीक है, array का नाम ए है तो बेस एड्रेस भी कुछ होगा उसका, वही array के नाम में बेस एड्रेस होता है, हमने लास्ट टाइम भी देखा था, इस बार भी मिलेगा। लेट्स अज्यूम कि बेस एड्रेस array का है 200। अगर बेस एड्रेस 200 है, एक एलिमेंट जो है कितनी बाइट पे स्टोर रहता है बच्चा? दो बाइट पे, इंटीजर है इसलिए। तो अगर दो बाइट पे स्टोर है तो जीरो वन का एड्रेस क्या आएगा? जीरो वन का एड्रेस आएगा 202 मेमोरी के अंदर, है ना। जीरो टू कहां से स्टोर होगा? 204 से। जीरो थ्री कहां से स्टोर होगा? 206 से। वन जीरो टू हंड्रेड एट से, वन वन टू हंड्रेड टेन से, वन टू टू हंड्रेड ट्वेल्व से, two hundred and fourteen, two sixteen, two eighteen, two twenty and twenty two. ये हो गए स्टार्टिंग एड्रेसेस हर एक एलिमेंट के। क्या ये क्लियरली समझ में आ रहा है सब लोगों को? Is that clearly understandable to everybody? चलिए अब बात करते हैं इसी चीज को कॉलम मेजर ऑर्डर में स्टोर करने की। तो अगर यही array है हमारे पास, इसी array को हमें स्टोर करना है कॉलम मेजर ऑर्डर में, तो कॉलम मेजर ऑर्डर में स्टोर करने के लिए अरे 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 शेप, हम मेमोरी बना लेते हैं। ये रही हमारे पास मेमोरी, इसको स्टोर करते हैं कॉलम वाइज। तो पहले first column, then second, then third, then fourth, एक एक कॉलम बाय कॉलम स्टोर करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉलम बाय कॉलम, पहले ये कॉलम, फिर ये कॉलम, फिर ये कॉलम, फिर ये कॉलम, लीनियरली हमें कॉलम बाय कॉलम स्टोर करना है एलिमेंट्स। तो सबसे पहले हमने स्टोर किया ए ऑफ जीरो जीरो, फिर हमने स्टोर किया A of one zero, column number one का ही, कॉलम नंबर जीरो का ही रो नंबर वन का एलिमेंट। फिर पूरा कॉलम नंबर वन मतलब कॉलम नंबर जीरो स्टोर करना है आपको पहले। ये हो गया आपका कॉलम जीरो स्टोर, लिखते हैं जीरो एथ कॉलम। सबसे पहले जीरो एथ कॉलम आपने स्टोर कर दिया। इसके बाद फर्स्ट कॉलम, तो आप आएंगे यहां पे A of zero comma one, A of one comma one and A of two comma one. ये हो गया हमारा फर्स्ट कॉलम। ज्यादा दूर दूर चले गए हम, थोड़ा पास पास लिखना पड़ेगा। फिर नेक्स्ट वाला कॉलम, नेक्स्ट कॉलम कौन सा, ये रहा जीरो टू से two two, zero two, A of one two and A of two two, ये आ गए। ये हमारे पास फर्स्ट कॉलम था सर, सीक्वेंशियली हमने स्टोर किया। फिर सेकंड कॉलम आया, फिर ये रहेगा हमारे पास थर्ड कॉलम। अब थर्ड कॉलम जो है कैसे स्टोर होगा? A of row number zero से column number three, then A of row number one का कॉलम नंबर थ्री, देन आखिरी में यहाँ पे A of row number row number two का कॉलम नंबर थ्री। इस तरीके से स्टोरेज होगा। ठीक है, अभी देखिए जरा एड्रेसेस, अज्यूमिंग कि इस बार भी बेस एड्रेस वही है 200। एक बार हमने रो मेजर में स्टोर कराने की कोशिश की, of course sequence of elements अलग होगा, कॉलम मेजर में सीक्वेंस ऑफ एलिमेंट अलग होगा। हमने यहाँ पे बेस एड्रेस 200 रखा, इसका एलिमेंट का एड्रेस होगा 202, 204, 206, 208, 210, 212, 214, 16, 18, 20, 22। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एलिमेंट 01 का एड्रेस है 206, यहाँ पे एलिमेंट 01 का एड्रेस है 202। एलिमेंट्स के एड्रेसेस अलग-अलग हैं सर। अगर एलिमेंट्स के एड्रेसेस अलग-अलग हैं तो एड्रेस निकालने के फॉर्मूला भी अलग होंगे। जी हाँ, बिल्कुल अलग होंगे। तो हम यहाँ पे ले लेते हैं कि हमारे पास अगर नंबर ऑफ रोज एम है और नंबर ऑफ कॉलम्स अगर एन है, तो किसी एक गिवन एलिमेंट का एड्रेस अगर मुझे निकालना है, address of A of I comma J, किसी को फॉर्मूला पता है इस एलिमेंट का एड्रेस कैसे निकलता है? Base plus size of each element, हर एक एलिमेंट का साइज कितना होता है, कितनी स्पेस पे हर एक एलिमेंट स्टोर्ड है वो, into I into N plus J. ये ऐसा क्यों लिखा? जैसे कि मैंने आपसे बोला कि मुझे टू टू का एड्रेस बताओ या टू वन का एड्रेस बताओ। लेट्स से टू वन का address, row number two column one, row number two, row number two के पहले आपने पूरी पूरी दो रोज स्टोर करके रखी, तो दो रो स्टोर की है, नंबर ऑफ रोज टू है, इसलिए आई की वैल्यू टू यहां पे आई है। इसके पहले तो आपने दो रो स्टोर की आई वैल्यू टू के पहले, आई वैल्यू टू रो के पहले, इस रो के पहले दो वाली रोज, दो रोज पूरी पूरी स्टोर हुई है। हर एक रो में एन एन एलिमेंट्स हैं, हर एक रो में एन एन एलिमेंट्स हैं, तो आपने गिन लिए कितने एलिमेंट हैं, टू इंटू एन एलिमेंट। उसके बाद में कॉलम नंबर वन पे पहुंचने के पहले इस रो के अंदर, इस वाली रो के अंदर एक एलिमेंट स्टोर्ड है, इसलिए वन। तो कितने नंबर ऑफ एलिमेंट इसके पहले स्टोर्ड है, चार चार आठ और एक नौ, नाइन एलिमेंट स्टोर्ड है। तो इसका एड्रेस होगा नाइन इंटू हर एक एलिमेंट का size two plus base address two hundred and eighteen. आप देख सकते हो इसका एड्रेस टू हंड्रेड एंड एटीन आएगा, टू वन, टू वन का एड्रेस टू हंड्रेड एंड एटीन। सिमिलरली अगर कॉलम मेजर ऑर्डर में आपसे पूछा जाए कि आप किसी एक स्पेसिफिक एलिमेंट का एड्रेस बताओ, तो थोड़ा सा उल्टा हो जाएगा, आई की जगह जे, जे की जगह आई और एम की जगह एन, एन की जगह एम हो जाएगा। तो यहां पे address of A of I J अगर मुझे निकालना है और कॉलम वाइज स्टोरेज है, तो हम यहां पे लिखेंगे base address plus size of each element, हर एक एलिमेंट का साइज कितना है, into J into M plus I. ये जो फॉर्मूला है इसका और डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन जो है मैंने बताया है, कहां पे बताया है, वहां पे, कहां पे, डेटा स्ट्रक्चर में। आप डेटा स्ट्रक्चर पढ़ेंगे तो आपको बहुत डिटेल में इस चीज को सीखने को मिलेगा कि रो मेजर और कॉलम मेजर जो है उसमें ये एड्रेसेस कैसे निकलते हैं, एकदम डिटेल में मैंने बताया है। और भी बहुत सारे टाइप के एरेज और उनका स्टोरेज स्कीम बताया है, तो उसको वहां से और डिटेल में देख लेना, यहां उतना ज्यादा डिटेल में पढ़ने की हमें जरूरत है नहीं। चलिए अब यहां पे भी 2D array में भी address of first element array के नाम में स्टोर रहता है। अगर आपने एक array लिया है इंटीजर टाइप का, ठीक है, जो भी साइज है थ्री कॉमा फोर साइज का, और आपने प्रिंट कराया परसेंटेज, लेट्स से यू मान लेते हैं फॉर अनसाइंड इंटीजर ए, क्या मिलेगा? array के नाम में, array के नाम में होता है उसका बेस एड्रेस। बताया था मैंने, वन डी array में भी होता है, टू डी array में भी होता है। तो it will give you what, base address of array, array का बेस एड्रेस देता है। बट यहां पे अगर आप लोग कुछ ऐसे स्टेटमेंट लिखेंगे a plus zero, a plus one, a plus two, a plus I, तो क्या होगा? अगर आपने एम्परसेंड ए प्लस आई लिखा तो क्या होगा? अगर आपने Ampersand a of let's say one plus i कर दिया तो क्या होगा? एंड अगर आपने ampersand a of one comma two plus i किया तो क्या होगा? ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो हमको रिजॉल्व करने हैं। तो हम इस पर्टिकुलर चीज को नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे, अलॉन्ग विद कि अगर हम अलग-अलग टाइप के इनिशियलाइजेशन ये वाले देखते हैं तो क्या होता है। तो नेक्स्ट क्लास जो हमारी होने, <clears throat> होने वाली है उसमें हम ये देखेंगे कि अलग-अलग इनिशियलाइजेशन में क्या-क्या होता है और कौन सा रिप्रेजेंटेशन हमें पहले एलिमेंट का एड्रेस देगा, कौन सा रिप्रेजेंटेशन हमें रो का एड्रेस देगा और कौन सा रिप्रेजेंटेशन हमें पूरे array का एड्रेस देगा। तो ये बहुत सारी अलग-अलग चीजें हैं जो हमें यहाँ से देखनी है और ये हम अगली क्लास में कवर करने वाले हैं। अभी ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर एक सेशन होने वाला है और इस सेशन में हम प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस की c programming की। जितना भी मैंने अभी आपको पढ़ाया है वो पूरा आप मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे फ्रीली। बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं सर प्रैक्टिस क्वेश्चन कहाँ से मिलेंगे, कहाँ से मिलेंगे, कहाँ से मिलेंगे। अब मैं जब दे रहा हूँ तो आप लोगों को इसका तो मेरे साथ ध्यान रखना पड़ेगा। आप लोग अगर मेरे साथ प्रैक्टिस करोगे डेफिनेटली आपको बहुत फायदा होगा। प्लस के मेंबर्स में यही फायदा होता है कि वो लोग क्या है ना कॉन्स्टेंटली क्लासेस लेते हैं, उनको सब कुछ एक जगह पे मिल जाता है और एक साथ एक के बाद एक के बाद मिलता रहता है और वो सीरियस भी रहते हैं, तो मुझे भी मजा आता है उनको और ज्यादा पढ़ाने में और ज्यादा डिस्कशन में। यहाँ पे क्या है ना, यूट्यूब पे एक दिन बच्चा आता है, दूसरे दिन छूट जाता है, कहीं तीसरे दिन गायब हो जाता है, फिर आता ही नहीं है दस पंद्रह दिन तक, दो चार लेक्चर ही नहीं देखता है, तो उसमें मैं ना मुझे भी उतना इंटरेस्ट आता नहीं, बट मैं कोशिश अपनी तरफ से कर ही रहा हूं आपको प्रैक्टिस सेशन दूं। फ्री है यार, अटेंड कर लो, मजा आएगा। और अगर आपको सेशन अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर लेना, और अगर आप सीरियस हैं अभी भी अपनी GATE की प्रिपरेशन के लिए तो बिल्कुल मत सोचो, जल्दी से ये ट्वेंटी परसेंट ऑफ जो अभी चल रहा है उसका ऑफर का बेनिफिट उठा लो, जल्दी से Subscription ले लो। याद रखना Subscription के लिए कोड जो लगाना है वो लगाना है क्या, V D double E P one zero. इस कोड को लगाने से आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस और मेरी टीम का सपोर्ट भी मिल जाएगा। प्लस एटीन्थ मार्च से नई बैचेस स्टार्ट हो रही हैं, वो एक्सेस कर पाओगे। और इसके अलावा सीओए मेरा जो कोर्स है उसमें कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन में स्टार्ट कर रहा हूं। सीओए में आर्किटेक्चर पार्ट खत्म हो गया, ऑर्गेनाइजेशन पार्ट अभी स्टार्ट होने वाला है। बेसिक आपको बहुत ज्यादा जरूरत नहीं लगेगी प्री रिक्विजिट की, तो आप उसके साथ में मेरे साथ में भी लाइव अटेंड कर सकते हो ऑर्गेनाइजेशन पार्ट, जहां से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन और कैश मेमोरी हम स्टार्ट करेंगे बहुत ही जल्दी, दो चार दिनों के अंदर अंदर। तो जल्दी से Subscription लेके और आप लोग आ सकते हो प्लस पे, ताकि मैं और आप मिलके और आपके करियर के लिए ध्यान दे पाए। वीडियो अच्छा लगा लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा अपने सारे फ्रेंड्स के बीच।
सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और नोटिफिकेशन ऑन करके रख लीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक आप अपना ख्याल रखेंगे और अपने आप को लर्निंग कराते रहेंगे। Happy happy so happy learning, see you in the next session.